हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग आई होप यूगाज वूदिंग ग्रेट वेलकम बैक वेंस अगेन सो इन दिस विडियो वी विल गोईग तो डिसकस अबाउट ओफ्सर लाइफ ओफ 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 में जो आपको देखने को मिलता है ओंजी सी ओफ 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 में अगर मैं आप सबसे पहले बात करता हूँ सभी वो टोपिक से रिलेटेड में यहां पर बात करूंगा सो डू वच दिस वीडियो तिल दा इंड अगर आप चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल खाना पिने का क्या स्वीधा है वर्क कितना आपको करना पड़ता है आपको छुटी बेगरा कितना मिता है सभी चीजों के बारे में A to Z आप लोग बताऊंगा तो स्टार्ट करते वीडियो को सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पोस्टिंग इन ONGC अगर मैं बात करता अगर आपको जोब लेगा तो आप जासे तो गुजरात महराष्ट्र साउथ इंडिया में जा सकते हो इसके लागर बात करें कलकत्ता हो गया दहरादुन हो गया यहां पर आपका ONGC का या तो कॉर्परेट ओपीस है या फिर प्लांट है आपको यहां पर जोब मिलेगा ONGC और ONSOR का में बात करों अब बात करते हैं OPSOR जोब का OPSOR काने का मतलब क्या है SY यानि की OCEAN पे जाके आपको काम करना अगर आप बात करें को OPSOR का तो यह तो आपको मुंबय में मिल सकता है इसके लागर बात करें तो आपका राजमुंद्री जो आंध्र परदे से वहां यह लग पर फाइनल आपका offer later लेटर में मतलब इससे पहले आपको पता चलेगा जब C में काम करना, OCEAN में काम करना है हाँ, एक कोसेन यहाँ पर हमेसा आता है कि अगर मैं गल्स हूँ, तो गल्स के लिए क्या मुझे OPSOR, ONSOR चूज करने का OPSOR दिया जागा देखिए, अगर आप गल्लो तो ONJC पहला प्रिफर आपको देती है OPSOR जोब, यानि की लेंड में, जमीन में ओपिस वर्क देती है, प्लांट में वर्क देती है अगर आप चाहो तो आप OPSOR जा सकते हो तो गल्स हो तो आपके पास एक चोईस का है लेकिन अगर आप बोईस हो, तो अधिकतर आपको पर वहाँ पर जाना पड़ेगा, आप जाने का जो भी रेंट वेगर रहा था, फेर वेगर रहा था, वो ONGC आपको पे करेगी यानि की कोस्ट पर आए बाइदी ONGC, आप फ्लाइड बुप कर सकते हो टू टीर तक का AC आप ट्रेंड में जा सकते हो इसके अलावे बस वेगरा में आप जा सकते हो तो इसके अलावे आप खुद से भी ONGC, जितने भी आपका कोस्ट हुआ आप ONGC से बोल के आप वो सारा कोस्ट अपला बेर करेगी, वो आपका दे देगी चली यह तो हो गया, आप बात करते हैं, कभी कभी क्या होता है, इंट्रा सीटी, आपको ट्रेवल करना, मतलब आप जिस सीटी में रहते हो, उस सीटी से अलग सीटी में आपको जाना है, उस टाइम पिरेड में आपको क्या होता है, कि डिवाइड क्या जाता है, जिसे क्लास A city class B city अब class A city में जो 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 आपका city आएगा वहां का एक फेयर कर दिया गया है खास फेयर कर दिया गया है मलग कहने का मतलब क्या है जैसे आप डेली में टेक्सी में जाते हो तो टेक्सी में आप railway station से कहीं आप गए तो वो distance आप बता दिये तो जो भी class city में वो आएगा उसका जितना फेयर होता है वो आपको provide कर दिया जाएगा बास समझ में आएगा जब आप intra city जाते हो तब और यह चीद ध्यान रखेगा जो भी standard fair होता है उसे 3-4 गुना आपको जादा ही मिलेगा तो यह हो गया आपको जब आप travel करोगे home से लेकर कहां तक आपका office तक या फिर जहां पर आपको जाना है अब देखो जब आप वहां पहुंच जाओगे सबसे पछल आपको रिपोर्ट करना है base office पर रिपोर्ट करना कि हम पहुंच गया है अब वहां से क्या होगा चोपर पर आएगा helicopter वहां से आपको ड्रॉप कर दिया जागा कहां पर ऑफसर इंस्टॉलेशन एरिया पर यहां पर दिया यहां पर यहां पर जो गया मोवाइल हो गया अपना बेग हो गया और कुछ कुछ equipment हो गया वह आप रख सकते हो अब यहां पर और एक कोशन आ जाता सर अगर मैं फोन वेगरा दे देता हूं तो फेमली और फ्रेंड से कैसे कनेक्ट होता हो तो डॉंट वरी वहां पर उसका वी उपाय है आपको एक तो इंटरनेट वहां पर चलेगा और दूसरा सेटल किस कितना मुझे काम करना पड़ेगा ओपसर लाइट में तो देखो अगर मैं बात करूँ का ड्यूटी आर का तो सबसे अच्छा है यहां पर अगर मैं बात करूँ वन मन्त में होता है 30 अगर में लेके चलता हो कभी 28 भी होता है 31 भी होता है 30 अगर में लेके चलता हो तो 30 40 डे में वनली आपको काम करना 14 डे अगर वर्क पेटर्ण का बात करेंगे तो बोला जाता 14 डे ओन 14 डे ओफ इसका क्या मतलब है आपको 14 दिन 28 दिन में बात करता हूं 28 दिन में 14 दिन आपको answer में काम करना पड़ेगा और बाकि 14 दिन आपको छुट्टी करना है, मलब घर में अपना enjoy life करना है, अपना जो करना किजे, family के साथ time stream किजे, छुट्टी मनाईए, मातर 14 दिन आपको काम करना पड़ेगा, बात यहां पर आता है कि सर जी दो दिन कहां गया, 14-14, 28 होता है, 14-28 होता है, 2 दे कहां गया, 2 दे भी आपको छुट्टी के तौर पेज दिया जाता है, वो basically travel के लिए 2 दिन दिया जाता है, जिसका दूर घर होता है, उसको आने जाने में time लगता है, तो आपको 2 दे जा है, वो travel के लिए allowances दिया जाता है, तो आप चाहो अगर जिसका दूर है, उनका तो 2 दे travel में चल ठीक है, यह समझा है, क्यों दिया जाता है, इतना 14 दिन की हो, आपको holiday दिया जाता है, रिजन सिंपल है, कि आप 14 दिन जो भी आप सी में रहते हो, वहां तो ना तो उतना आप connect नहीं, पूरा का पूरा वर्ल्ड से आप disconnect हो जाते हो, भाई connect कर सकते हो, बात वेगरा तो करी सब्सक्राइब करना पड़ा है, तो आप समझ गया duty pattern 14 day on 14 day of 2 day travel दिया जाता है, अब यह बाता अब बाताता सर वर्किंग सिप बताईए, मतलब यह तो मुझे पता चल गया कि 14 दिन काम करना, पर डे मुझे कितना काम करना पड़ा, तो 12 घंटा का सिप्ट रहता आपको, य साम साथ से लेकर सुबह का फिर साथ, पूरा नाइट, वो नाइट सिप्ट हो गया, तो 2 सिप्ट चलता है, आपको किसी भी सिप्ट में काम करने को मिल सकता है, याद रेखिए का सुबह साथ से लेकर नाइट का साथ तक आपको करना पड़ेगा, ठीक है, समझ आई मेरी बा बंकर दिया जाएगा बंकर आपको रहना है जमीन नहीं है तो कम लोकेशन फिक्स लोकेशन है वहाँ पे एक बंकर में चार आदमी रहने का विवस्ता होता जैसे जैसे आपका प्रमोट होते जाता हो आप सिनियर बनते जाते हो वैसे वैसे वह ती चार से तीन तीन से दो दो स से एक बट एक उसी को मिलता जिसका रेंग काफी अच्छा होता हाई होता है आपको मिला जगा आप experience हो जाओगे आपका rank हाई हो जाएगा तब आप एक बंकर में सिर्फ एक आदमी रह सकता है बट काफी अच्छा से एक बीडियो में बना चुका हूं जिसे मैंने बताया था कि ओंजी सी में कहां कहां काम करने को मिलेगा तो वह मैं सारा चीज बता हूं उस वीडियो में बनाया था दो जगार आता है एक होता हो आपका और प्लेटफॉर्म और दूसरा होता है ड्रिलिंग रेक ढब यह दोनों की आथ हाता समझेगा जो आपका बात करूँ प्लेटफोर्म बहुत बड़ा कॉंपलेक्स जैसा बहुत बड़ा complex जैसा वो क्या क्या जाता है ocean bed जो होता ocean bed के साथ drill करके उसको installation क्या जाता रो fix रहता वो float नहीं करता तेरता नहीं है वो fix रहता जिसका मैं बात करो platform का अब platform में दो तरह का होता है एक होता process platform एक होता अन्मेन platform अन्मेन क्यों नाम दिया गया अन्मेन मतलब आदमी रहता वहां पर यहलिकॉपर से उतरेगा आप वहां पर वह और प्लेटफॉरम में एक process platform है जहां पर क्या process होता है लोसे निकाला जाता है और दो प्लेटफों होता है जो बहुत बड़ा कॉंप्लेक्स होता है और वो तेरता नहीं हो लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूं ड्रील रेक का तो ड्रील रेक बड़ा होता है बट प्लेलफॉर्म इतना बड़ा नहीं होता है और वो दोनों तरीका का होता है और फिक्स्ट भी होता है और फ्लोट भी करता है एक फ्लोट करता है उसको हम लोग फ्लोटर कहा जाता है यानि कुवां बनाना रहेगा फिर उसको drill को हटा सकते हैं मतलब pillar को हटा फिर दूसरा जगा shift करके वहाँ पर जाके drill कर सकते हैं तो यह हो गया आपका क्या work culture अब हम लोग बात करते हैं drill lake के माने बताते हैं कि drill lake जो दोनों तरह खाता fix भी हो सकता है और float भी कर सकता है जो float करता उसको floater करेंगे एकदम ship जैसा रहता है अब यह बात करते हैं कि सर्क करते क्या हम लोग ocean में वह बताईए तो deer देखो होता क्या ocean bed में बहुत सारा oil है natural gas है अब इन सभी को मुझे हम लोग को निकालना है आप लोग को निकालना पड़ेगा और निकालेंगे कैसे drill करके निकालेंगे और निकालेंगे निकालना पर प्लानने बैचते फिर यहां पर ट्रांसपट होता हर एक एरिया में यह चीज होता काम अब दोनों का में बता दिया हो फिर भी बता देता है और बहुत सारा नो यह ग्यारा रहा बनाजाता और सिल्यक्ट करना आपका आप किस वैल से किस से नहीं कि है तरहेबाए यह आप काम रहेगा और कैसा आपको देखरेंगे- करना और अब बैटफर्म का ब्रेटफर्म का काम किया रहता है यहां पर सारे वेल से इससे यहां हो होता है वहां पर कुछ प्रोसेस्थिन का काम चलता और रॉसेस्थं काम होने के बाद भेजा जाता है अलग-छ जगह पर जिसे यह अ creative बात करूं आ Big प्लांट आप पड़ता है सूरत में यह चीज हो गया चलिए अब इतना चीज जानने के बाद आप बात करता है फेसिलिटी वहाँ पे क्या क्या मिलता है वहाँ पे तीन चीज आपको समझ में अभी तक एक तो आगया आपका ड्रिलिंग रेक दूसरा प्लेटफॉर्म और तीसरा आपका क्या ड्रिलिंग रहता लेकिन फ्लोट करता था फ्लोटर तीन चीज हो गया अब तीनों में सारे वह बेसिक फेसिलिटी जो है आपको मिलेगा जैसे कहने के मतलब खाने के लिए मेस वहाँ पे रहेगा ठीक है इसके बात करें टीव गेम तो नहीं प्ले कर सकते हो लेकिन इंडर का गेम बहुत सरा वहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा और जो रहता काफी अच्छा वहाँ पर हैगा अगर बात करेंगे फूड का सर्फूड किस तरह का रहता है तो देखो डियर फोर स्टार या थ्री स्टार फाइव स्ट यहाँ पर पीना हर चीज महाँ पर काफी अच्छा आपको मिलेगा तो समझ गीए खाने पीनेओ को लेकर भी महाँ पर को कोई लेकिन अगर एरोप्लेंड का बात करेंगे तो हवा पे हो ना तो इसलिए आप देखेगा एरोप्लेंड में काफी ज्यादा ध्यान रखा जाता है सेम केसा जाता है आपका ओप्सवर और ओंसवर में ओंसवर में कोई तो दिक्कत है निया आप फेक्ट्री में कुछ भी ब्ला आजाए तो एक तो थोड़ा बहुत रिक्स रहता है यह बात है आपको रिक्स कवर करना पड़ेगा यहां पर आपको बहुत ज्यादा जो है अलांसेस दिया जाता अगर मैं बात करूँ ओंसवर से अगर बात करें कुछ हो चीज के बारे में जैसे सबसे पहले ट्रेवल अल बेर करना लेकिन अगर मैं ओफसर का बात करूंगा तो चोदो दिन जो आप वहां पर काम करेंगे पूरा का पूरा खाना बेर करेगी ओंजीसी मतलब आपका पोकेट से एक भी खर्चा नहीं हो रहा है चोदो दिन एक्स्ट्रा ट्रेवल का आपको आप मिल रहा जो भी आप फेसलेटी वह भी काफी अच्छा मिल रहा तो यह कुछ बेनिफिट्स है विकोज थोड़ा बहुत तो रिक्स है रेट लेकिन यह जैसे मैंने कहा ओस्टियन में काम करना एक काफी यूनिक और काफी एक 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 साइटिंग चीज है तो सभी को करना चाहिए हर एक के लाइफ जो प्रोटोकोल होता है कंपनी का जितने वो सभी इंपोर्टेंट जो आपको पता होना चाहिए वो सब में बता दिया फिर भी अगर आप से कोई डाउट लए कोई चीज पूछना तो यू कन कमेंड मी आप मुझे कमेंड कीजेगा मैं उसका रिप्लाइ करोंगा इंपोर् अपकोली ग्यूट प्रोट जो प्रोटो एंपोर्टो और एंप से और दिया कर्ण